क्या bihar सरकार फंडामेंटल राइट का उल्लंघन करते वक्त भी थोड़ा भी ध्यान नहीं दिया?
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। इन दिनों bihar सरकार का एक फैसला देश भर के लिए सुर्खियों का विषय बना हुआ है। फैसले में कहा गया है कि जो नेता और मंत्रियों के खिलाफ आप सोशल मीडिया पर कुछ भी आपत्तिजनक या उनकी आलोचना नहीं कर सकते। हमारे साथ बात करने के लिए एलजेपी नेता Rameshwar Chaurasiya जी हैं। सर, आप, आप जो मंत्री विधायकगण इन सब के खिलाफ आप भी अगर करेंगे तो आप भी IT act के तहत आप पर कार्रवाई की जाएगी।
बड़ा आश्चर्य होता है कि इस तरह का फरमान नई नई सरकार बनी है और उस सरकार के माध्यम से आता है। ये जग जाहिर है कि सोशल मीडिया के चलते इनके शिक्षा मंत्री को अपने पद से हाथ धोना पड़ा। मैं ये पूछना चाहता हूं कि इनको संविधान बदलने की नौबत आ गई है क्या? क्या bihar सरकार फंडामेंटल राइट का उल्लंघन करते वक्त भी थोड़ा भी ध्यान नहीं दिया? फंडामेंटल राइट आर्टिकल 19 में है कि आप बोलने की आज़ादी है। अब कोई गाली गलौज तो कर नहीं रहा है। अगर अपराधी है कोई नेता या अफसर, आपराधिक चार्ज है, तो क्या अपराधी को अपराधी नहीं कहेगा तो क्या कहेगा? अगर भ्रष्टाचार है, नेता भ्रष्ट है, विधायक भ्रष्ट है, मंत्री भ्रष्ट है, अफसर भ्रष्ट है, तो भ्रष्ट को तो भ्रष्ट ही कहना पड़ेगा। तो मुझे ये पता नहीं चल रहा है कि आखिर bihar सरकार को हो क्या गया है। ये फरमान वही लोग जारी करते हैं जो अपनी नाकामियों को छुपाने की कोशिश करते हैं। अगर आप अच्छा काम करेंगे तो सोशल मीडिया पर तो अच्छा ही आता है। कोई जी अच्छा काम आप जब करेंगे तो सोशल मीडिया उसको अच्छा ही बताएगा। अब गलत काम को आप एक्सपेक्ट करते हैं सोशल मीडिया अच्छा बताए। इत रोज हत्याएं हो रही है और इंडिगो के स्टेशन हेड रुपेश की जो हत्या हुई, आज तक आपने कोई सुराग नहीं जुटा पाया, तो क्या इसके लिए लोग आपकी तारीफ करेंगे कि आपकी नाकामियों को ही उजागर करेंगे? तो अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए अगर इस तरह के आप कानून बनाएंगे जो संविधान का उल्लंघन करता है, फंडामेंटल राइट का उल्लंघन करता है, तो मैं समझता हूं कि ऐसी सरकार से प्रदेश की जनता को उम्मीद नहीं रह पाती है और आने वाले दिनों में लोकतंत्र पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है अगर सरकार ऐसा फरमान जारी करती है।
हाल, हाल के दिनों में जैसे देखा गया है कि जो आम लोगों के लिए सोशल मीडिया एक अभिव्यक्ति का प्लेटफॉर्म बन गया, उस स्थिति में अगर इस तरह का फैसला आता है तो क्या आपको लगता है कि अभिव्यक्ति की जो आज़ादी है वो भी छीनने का प्रयास कर रही है?
देखिए, अभिव्यक्ति की आज़ादी तो है और अभिव्यक्ति की आज़ादी में मैं मानता हूं कि अच्छा को अच्छा कहना चाहिए, बुरा को बुरा कहना चाहिए। अभिव्यक्ति की आज़ादी का ये मतलब भी नहीं है कि आप अभद्र भाषा, गाली गलौज का प्रयोग करें, लेकिन सरकार की नाकामियों को गिनाना, नाकामियों को उजागर करना, ये कहाँ का अपराध है? तो आप अपने कुनवा में सरकार को झांकना चाहिए और पदाधिकारियों को झांकना चाहिए कि जिस लिए सरकार को चुन करके लाई है bihar की जनता, भ्रष्टाचार समाप्त हो, अपहरण हो रहा है, आज हत्याएं हो रही है, ये बंद हो, तो स्वाभाविक लोग अच्छा लिखेंगे। आप नहीं करेंगे तो बुरा ही लिखेंगे। तो मैं समझता हूं कि ये ड्राकोनियन व्यवहार नहीं चलेगा किसी भी सरकार का।
सरकार की ओर से कहा जा रहा है कि जिस तरह से हाल के दिनों में अभद्र टिप्पणी और आपत्तिजनक बातें सोशल मीडिया के जरिए लोगों तक की जाती है, लोगों के बारे में की जाती है, उससे बचने के लिए इस तरह की कार्रवाई की गई है।
देखिए, सोशल मीडिया में कभी-कभी अति लोग कर भी देते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि सरकार अफसर अच्छा काम करे तो सोशल मीडिया में कोई बुरा कहेगा। तो मुझे लगता है कि सरकार को अपने गिरेबान में ज़्यादा झांकना चाहिए और अब आलोचना से सरकार को नहीं बचना चाहिए। कहते हैं ना, निंदक नियरे राखिए, तो निंदक अगर है, अगर गलत काम करेंगे तो उसकी निंदा होगी, तो उसको आप सुधारिए। सरकार का काम सुधारना है।
मतलब एक तरह से ये कानून सही है, लेकिन उसमें और क्लैरिफिकेशन की आवश्यकता है जो आपत्तिजनक और आलोचना के बीच के।
हाँ, ये पता नहीं चला इस कानून में जो भी फरमान जारी किया गया है कि क्या अपराधी को लोग अपराधी नहीं कहें, क्या निकम्मे के लोग निकम्मा नहीं करें, क्या भ्रष्टाचारी को लोग भ्रष्टाचारी नहीं कहें, ये समझ में नहीं आया। इसलिए सरकार को इसको क्लैरिफाई करना चाहिए।
एक आखिरी सवाल है कि सर, जिस प्रकार से Nitish Kumar हाल के दिनों में सोशल मीडिया और चाहे विपक्ष के भी सवालों से बचते नजर आए, सोशल मीडिया एक माध्यम रहा जो कि उनसे सवाल पूछने का एक जरिया बना, तो क्या आपको लगता है इससे भी बचने के लिए इस तरह के कानून लाए गए हैं?
देखिए, सोशल मीडिया का इफेक्ट तो है। आज की परिस्थिति में सोशल मीडिया एक ऐसा माध्यम है कि जगह-जगह का न्यूज़, छोटे बड़े सब जगह का न्यूज़ सोशल मीडिया पर आता है, जो सरकार की आंख खोलता है। तो सरकार को इस पर समझना चाहिए और मैं समझता हूं कि सरकार को डरना नहीं चाहिए, सरकार को अपनी कार्य पद्धति सुधारनी चाहिए, अपनी कार्यशैली सुधारनी चाहिए।
तो ये थे रामेश्वर जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि सरकार को आलोचना से नहीं बचनी चाहिए, भले ही आपत्तिजनक पोस्टों पर कार्रवाई हो सकती है। फिलहाल इस वीडियो पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। अब तक हमारे News4Nation चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल सब्सक्राइब कर लो। इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं, पेज को लाइक करें और फॉलो करें। शुक्रिया।